जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर और आप देख रहे हैं आज का अपडेट। एग्ज़ाम से रिलेटेड अपडेट डाला डाला जाता है प्रतिदिन सुबह में। तो देखिए, ssc परीक्षा में धांधली संदिग्ध, यानी कि ssc परीक्षा में धराए संदिग्ध, यानी देख सकते हैं कि अभी भी इतना होने के बावजूद कोई ना कोई पकड़ा जाते हैं, यानी ये गलत बात है। जो विद्यार्थी अभ्यर्थी मेहनत करते हैं उनको जॉब मिलना चाहिए। आप लोग इस तरीका से कब तक चलिएगा। देखिए, मुजफ्फरपुर सदर थाना ने रेवा रोड स्थित एक कंप्यूटर संस्थान में बुधवार को ssc gd की ऑनलाइन परीक्षा में एक संदिग्ध अभ्यर्थी को पकड़ लिया। परीक्षा केंद्र संचालक के ने शाम में उसे पुलिस के हवाले कर दिया। सदर थाने की पुलिस ने बताया कि युवक के आधार कार्ड, प्रवेश पत्र व शैक्षणिक प्रमाण पत्र की तस्वीरें में भिन्नता पाई गई। इसी आधार पर उसे संदिग्ध मानते हुए परीक्षा केंद्र पर पकड़ लिया गया। पूछताछ में युवक ने अपना नाम मनोज कुमार बताया और वह पटना के मनेर थाने के अंतर्गत भवानी टोला का निवासी है। उसके पिता सूर्य देव राय किसान है। उसके आ, उसने पटना में एक निजी कोचिंग संस्था में ssc परीक्षा की तैयारी करने की बात बताई है। आ, सदर थाना सत्येंद्र कुमार मिश्र ने बताया कि आ, सेंटर अधीक्षक के प्रतिवेदन के आधार पर मामले की कार्रवाई की जाएगी। देख सकते हैं आ, ये है। ऐसे सबसे पहले बता दें कि जो भी विद्यार्थी हैं वह इस सब रास्ता ना अपनाएं, मेहनत का रास्ता अपनाएं। मेहनत करें, आप यदि एक घंटा मेहनत करते हैं तो उस मेहनत को दो घंटा कर दें, लेकिन ये सब रास्ता उचित नहीं है। इसमें होता क्या है, आपका एक तो विकास हो नहीं पाता है, आपको ज्ञान जितना होना चाहिए उतना ज्ञान नहीं होता है, ना डेवलपमेंट होता है, फिर भी आपको नौकरी मिल जाता है ये सब तरीका से। यह तरीका भी गलत है। यदि आप पकड़े जाते हैं तो आप पर कानूनी कार्रवाई किया जाएगा। यदि आप करा भी लेते हैं तो जीवन भर आपके अंदर ये लगेगा कि मैं तो पैसा देकर गया, मैं तो सेटिंग करा के गया। तो ये सब छोड़ें और एक सही तरीका से यदि मान लीजिए आपसे नहीं हो पा रहा है तो आप स्किप कर जाएं, आप दूसरा काम करें। लेकिन जो जेन्युइन अभ्यर्थी का ज़रूरत है, जेन्युइन अभ्यर्थी का जो अधिकार है, उस अधिकार को आप लोग, पैसा वाले लोग न रोकें। ताकि आप जानते हैं जो भी अभ्यर्थी होते हैं वह रात दिन मेहनत करते हैं और दाल भात चोखा खा के मेहनत करते हैं, डीवीसी जिसको आप लोग बोलते हैं, किसी दिन नहीं खाएंगे, लेकिन पढ़ाई को कंटिन्यू रखते हैं। और उसमें आप लोग क्या करते हैं, वो प्लेन वाले आते हैं, यानी प्लेन वाले कहने का अर्थ हुआ पैसा रुपया वाले आते हैं और नौकरी को खरीद लेते हैं, जिससे हम अभ्यर्थी को बहुत नुकसान होता है और हम लोग को हमेशा हताश निराश होना पड़ता है, हमेशा खाली हाथ रहना पड़ता है। तो इसलिए आप लोगों से निवेदन है, जो भी इस वीडियो को देखेंगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। वैसे व्यक्ति जिनके पास सब कुछ व्यवस्था है तो आप कुछ दूसरा काम करना ले, क्यों आप नौकरी खरीदने के फेर में लगते हैं। एक तो नौकरी कम है, उसमें भी जो रात दिन मेहनत करता है उसका आप हक मार लेते हैं, ये गलत होता है। तो इस तरीक़ा से जो कराने की प्रयास करते हैं वो भी ना कराएं। जब आप नहीं कराइएगा तो कोई करने वाला ही नहीं उत्पन्न होगा। सभी से हाथ जोड़कर विनती है, इस सब तरीका से हटें और जेन्युइन जो अभ्यर्थी है, जो साधारण परिवार के अभ्यर्थी है, जो मिडिल परिवार के अभ्यर्थी है, जो सबसे निचले परिवार के अभ्यर्थी है, उनको ये सब मिले ताकि वो रात दिन एक करके मेहनत करते हैं, पढ़ाई करते हैं। हाँ, यदि आपको इच्छा है तो आप भी पढ़ाई करें, लेकिन ये पैसा लेकर, पैसा देकर नौकरी लेने वाले से आ, आप लोग दूर रहें। और तीसरी बात है, आप जो अभ्यर्थी पढ़ते हैं, यदि कहीं एग्जाम देने जाते हैं, आपके अगल बगल उस टाइप का लोग दिखे तो आप ज़रूर सूचित करें। आप भी जा, जागरूक नागरिक बने। आप अभ्यर्थी पढ़ते हैं, अच्छी बात है, मेहनत करते हैं, लेकिन आपका हक कोई लेकर जाता है तो वहाँ आप ज़रूर खड़ा होइए, आप ज़रूर आवाज़ बुलंद कीजिए। आपके बगल का भी तो कोई होगा, जस्ट आपके बगल में बैठते हैं तो आप नहीं देख सकते हैं कि हाँ वो गलत आदमी है, इधर उधर करेगा, तुरंत बोलिए क्या दिक्कत है, तो आप लोग भी डर जाते हैं। नहीं, एक साथ इसको सुधारने के लिए जो एग्ज़ाम देने जाते हैं उनके जस्ट बगल वाले अभ्यर्थी क्या है थोड़ा सा देखने कभी पलक झपकते, अगर वह सही नहीं है तो बोल दीजिए कि ये विद्यार्थी सही नहीं है, इससे आपको भी बेनिफिट होगा, एक सीट कहीं एक दो अंक उसका बढ़ गया। तो इस तरीक़ा से आप लोग सहयोग करें, अच्छा तरीक़ा से करें, और जो भी अभ्यर्थी ये सब कराने का प्रयास करते हैं वह दूर बैठें, वह न कराएं, ताकि हम जैसे अभ्यर्थी को नौकरी लगे। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।